तो अब राइड करते हैं jawa three fifty को। एंड एग्जॉस्ट का थंब <laughs> हमें अच्छा लग रहा है। रिस्पॉन्स जो है थ्रोटल का वो भी बहुत सही है। सिक्स गियर आते हैं तो आपको अच्छा जो है मिल जाता है। पहले गियर टाइम बहुत जल्दी जल्दी चेंज करने पड़ते थे, बट अभी वो फील नहीं हो रहा है। अच्छा मैं खींच रहा हूँ एक ही गियर में, अब मैं चेंज करूँगा तो जो स्पीड रेशियो था मुझे लगता है वो भी जो है चेंज किया हुआ है। एंड हैंडलिंग भी जो है बाइक की वो बहुत ही अच्छी लग रही है। इवन आप फुट पैक देखेंगे तो ज़्यादा बैंड नहीं कर रहे हैं, ज़्यादा नीचे की तरफ भी नहीं है। एंड बाइक की ब्रेकिंग भी डिसेंट है। लीवर्स जो हैं वो भी थोड़ा ब्रॉड दिए हुए हैं। ये देखिए इमरजेंसी ब्रेकिंग। <laughs> अब जो है ना टॉर्क एक्चुअली में बाइक का ना फील हो रहा है। हैंडलिंग, कंट्रोलिंग, ब्रेकिंग और बात हो गई। सिटिंग कंफर्ट भी बहुत अच्छा है। हैंडल थोड़ा स्ट्रेट टाइप का है, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ठीक है, you type का है। बट स्पीडोमीटर में यही चीज़ है कि इसका जो लोअर जो नंबर्स हैं वो नहीं दिखाई दे रहे हैं, बाकी सारे नंबर जो हैं विजिबल हैं। भाई jawa की एक्चुअल में वर्किंग इसमें इस बाइक में ना वो देखने को मिली है। पहले मैंने बॉबर भी चलाई हुई थी, तो बॉबर में भी एक डिफरेंट फील हुआ था, jawa forty two bobber, उसमें भी एक डिफरेंस फील हो रहा था। एंड इसका ब्लैक कलर मेरा फेवरेट है। मरून कलर भी था शोरूम पे, बट मैंने ब्लैक कलर लिया। बट ब्लैक कलर का जो लुक एंड चार्म है ना क्रोम के साथ में, वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट लग रहा है। हालांकि मरून कलर भी बहुत अच्छा लग रहा था। ऑरेंज कलर मैंने लाइव नहीं देखा, बट ऑरेंज कलर कुछ कॉपर लुक जो है वो दे रहा है। मैजेस्टिक कॉपर, मैजेस्टिक ऑरेंज जो है इसका नाम दिया गया है। सस्पेंशन भी जो है थोड़े स्टिफ लग रहे हैं, फ्रंट का थोड़ा स्टिफ लग रहा है, रेयर का भी थोड़ा स्टिफ लग रहा है, बट वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। रेयर में जो है सस्पेंशन एडजस्टमेंट जो है वो दी हुई है।
बट ये सिटी और हाईवे दोनों में जो है आप इसको, इस बाइक को यूज़ कर सकते हैं। जावा की तरफ से भी कुछ एसेसरीज इसके अंदर आई हुई है जो आप इसमें लोड करवा सकते हैं।